Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ कुछ ब्यूटीफुल प्लांटर्स घर में पड़ी हुई पुरानी चीज़ों से। तो चलिए without any further do let's get started. तो सबसे पहले शुरुआत करती हूँ मैं इस clay pot से। ये बहुत ही पुराना clay pot है मेरा। इसको मैंने दिवाली के नियर अबाउट बनाया था दो साल पहले। अब मैं इसको देख के बोर हो गई हूँ तो मैंने सोचा इसको एक नया लुक दे देती हूँ। तो सबसे पहले मैंने इसको सैंड पेपर से अच्छे से घिस दिया है। अब इसके ऊपर मैं करने वाली हूँ white acrylic paint. White base करने के बाद अब मैं इस पूरे पॉट को ब्लू कलर से पेंट करने वाली हूँ। यहाँ पर भी मैंने ब्लू एक्रेलिक पेंट यूज़ किया है। पॉट अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब मैं इसके ऊपर कुछ फ्लावर्स बनाने वाली हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया है पिस्ता शेल्स, जिनको लेकर के मैं इसके ऊपर एक बहुत ही खूबसूरत सा फ्लावर का डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। तो देखिए सारे फ्लावर्स अच्छे से स्टिक हो गए हैं। अब मैं यहाँ पर येलो एक्रेलिक पेंट से इन फ्लावर्स को कलर करने वाली हूँ और मैं डबल कोट करूँगी ताकि पिस्ता शेल्स अच्छे से कवर हो जाए। पॉट के टॉप पर मैं यहाँ पर जूट रोप लगा रही हूँ और ये रोप मैं इसकी पूरी नेक तक लगाने वाली हूँ सो that कि एक अच्छा सा डिफरेंट सा लुक आ जाए। तो ये देखिए हमारा पॉट रेडी है। अब थोड़ा सा इसको और डेकोरेट कर देते हैं। तो अब हमारा पॉट बनके तैयार हो गया है और देखिए ये कितना खूबसूरत लग रहा है। मैंने इसके अंदर रियल प्लांट्स लगाए हैं।
ये वैसा ही एक और पॉट है, इसको भी मैं चेंज करने वाली हूँ। तो पहले वाले पॉट की तरह मैं इसके ऊपर भी वाइट कलर से पेंट कर रही हूँ ताकि इसका एक बेस बन जाए और तब हम इसके ऊपर जो भी कलर करना चाहते हैं वो आसानी से उभर के आएगा। वाइट कलर अच्छे से ड्राई हो गया है। अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ गोल्डन एक्रेलिक पेंट। पूरे पॉट के ऊपर मैंने ये गोल्डन एक्रेलिक पेंट यूज़ किया है और मैंने डबल कोट किया है। थोड़ा कॉन्ट्रास्ट बनाने के लिए मैं इसके टॉप पर और इसकी नेक पर दो डिफरेंट कलर यूज़ करने वाली हूँ। तो टॉप पर मैं यूज़ कर रही हूँ रेड कलर और इसके नेक पे मैं यूज़ करने वाली हूँ ब्लैक कलर। अब मैं बना रही हूँ इसके ऊपर कुछ लीफ। यहाँ पर मैंने यूज़ किया है रेड एक्रेलिक पेंट। आप चाहें तो अपनी चॉइस से कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने इसका कॉम्बिनेशन रेड एंड गोल्डन का ही रखा है। देखिए ये ब्यूटीफुल सा पॉट बनके रेडी हो गया है। आप इसे कहीं भी डेकोरेट कर सकते हैं, अपनी बालकनी में, सेंटर टेबल पर या फिर अपने बेड के साइड टेबल पर। दोनों clay pot कैसे लगे आपको मुझे ज़रूर बताइएगा। अब मैं करने वाली हूँ कुछ Bottle art. तो यहाँ पर मैंने लिया है ये एक बॉटल और इसके ऊपर मैं करने वाली हूँ रेड कलर से पूरा पेंट। और इसके लिए मैंने स्पॉन्ज यूज़ किया है और डबल कोट किया है मैंने पूरी बॉटल के ऊपर। देखिए बॉटल अच्छे से ड्राई हो गया है। अब मैं इसके ऊपर एक लड़की की डिज़ाइन बनाने वाली हूँ और ये डिज़ाइन बनाया है पीहू ने, क्योंकि मेरी आर्ट उतनी अच्छी नहीं है तो ये जो आप फिगर देख रहे हैं ये पीहू ने बनाया है।
इसके फेस और बॉडी के पार्ट को कलर करने के लिए मैंने वाइट कलर में थोड़ा सा ब्राउन कलर मिक्स किया है ताकि स्किन कलर आ जाए। कैमरे में ये आपको अभी वाइट दिख रहा है बट सूखने के बाद ये पूरा स्किन कलर आ जाएगा। और मैंने यहाँ पर येलो कलर यूज़ किया है इसके टॉप के लिए। को मैं सुनहरा बनाना चाहती हूँ, इसके लिए मैंने यहाँ पर गोल्डन कलर यूज़ किया है जिससे मैं इसके बालों को पेंट कर। अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ कुछ ईयरबड्स। इनको कट करके आ, मैं इस पूरे ईयरबड्स से लड़की का लहंगा बनाने वाली हूँ। आप चाहें तो मेरी तरह पूरा वाइट बना सकते हैं इसका लहंगा, और अगर आपको मन करे तो आप इन ईयरबड्स को लेयर वाइज कलर कर सकते हैं और रंग बिरंगा स्कर्ट बना सकते हैं। अब मैं इसके पूरे फिगर को अच्छे से डिस्क्राइब करने के लिए ब्लैक कलर से आउटलाइन बना रही हूँ सो that कि इसका पूरा जो फिगर है वो समझ में आए। ये कितनी खूबसूरत फिगर बन के रेडी हुई है। बॉटल के नेक पर मैं एक डिज़ाइन बना रही हूँ जिससे लगेगा कि ये लड़की एक पेड़ के नीचे खड़ी हुई है जिसके अंदर वाइट फ्लावर्स आए हुए हैं। तो ये देखिए ब्यूटीफुल सा बॉटल बन के रेडी हो गया है। I hope आपको ये आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा और अगर आप लोग इसको बनाते हैं तो उसकी फ़ोटोज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। नेक्स्ट डी I Y भी एक Bottle art है। यहाँ पर मैं इस पूरे बॉटल के ऊपर ब्लैक एक्रेलिक पेंट लगा रही हूँ।
बॉटल की नेक को डेकोरेट करने के लिए मैंने यहाँ पर इस जूट रोप को यूज़ किया है। इस डी I Y को करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ कोकोनट शेल्स। पहले मैंने इस कोकोनट शेल्स को सैंड पेपर से अच्छे से घिस लिया है ताकि इसका पूरा सरफेस बिल्कुल स्मूथ हो जाए। इसके बाद मैंने इसको तोड़ दिया है और इन टुकड़ों को मैं इस बॉटल के ऊपर ग्लूगन की हेल्प से लगाने वाली हूँ। थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि टुकड़े इवन तो टूटते नहीं हैं, तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा टुकड़ा कहाँ पर अच्छे से फिक्स हो रहा है। देखिए अच्छे से मैंने पूरे बॉटल के ऊपर इन नारियल के टुकड़ों को लगा दिया है। अब मैं इसके ऊपर लगाने वाली हूँ वार्निश। तो देखा आपने, घर में पड़ी हुई पुरानी चीज़ों से हम किस तरीके से नए नए चीज़ें बना सकते हैं। I hope आपको आज के सारे डी I wise पसंद आए होंगे और आपको सबसे खूबसूरत डी I Y कौन सा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो चलिए मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अच्छे आइडियाज़ के साथ। तब तक देखते रहिए artistic life with Pihu Preeti. Bye bye.